आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसा लोगो एडिट करना सिखाने वाले हैं फुल स्क्रीन के अंदर। जो भी स्टेटस वीडियो आप एडिटिंग करते हैं किसी भी एप्लीकेशन से क्यों ना करें, आप उसके आगे अपना नाम का इस टाइप का लोगो लगा सकते हैं, जिसके अंदर आप अपने इंस्टाग्राम का यूज़र नेम, टेलीग्राम का यूज़र नेम, यूट्यूब का लोगो, यूट्यूब का यूज़र नेम इस तरीके से आप लगा सकते हैं। ये लोगो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। जितने भी स्टेटस वीडियो आपने देखे होंगे सबसे आगे जो है लोगो रहता है, तो आप भी ऐसा बना सकते हैं। हमारे चैनल पर काफ़ी सारी वीडियो आपको मिल जाएगी। अगर आपने नहीं देखा तो पूरी प्लेलिस्ट हमने बना रखी, जितने भी लोगो हम एडिटिंग करते हैं फुल स्क्रीन वाले, उन सारे की हम पूरी एक मतलब एक पूरी एक प्लेलिस्ट बना रखी है स्टेप बाय स्टेप। ये वीडियो आप ज़रूर से देखना। अगर आपको अच्छा नहीं लगता है, कोई दूसरा लोगो पसंद आता है, तो आप पूरी प्लेलिस्ट जाके चेकआउट कर सकते हैं। ये लोगो एडिटिंग करने के लिए सिंपल से इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। आपका भाई कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप सिखा देगा। इस लोगो को एडिटिंग करने के लिए जो भी मटेरियल यूज हुआ है, फॉन्ट, पीएनजी, बैकग्राउंड, जो कुछ भी, उस सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन का नाम है pixellab. इसे आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ओपन करने पर कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले पांच ऑप्शन दिखाई देंगे। ओपन करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको चौथे ऑप्शन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे पहले मैं आपको बैकग्राउंड दूंगा, ये वाला फुल स्क्रीन का, इसे आप डाउनलोड कर लेना। टोटल आपको दो तीन टाइप के बैकग्राउंड दे दूंगा, जो भी आपको पसंद है आप उसे ले लेंगे, लेकिन वो आपको ब्लैक में ही मिलेंगे। उसके बाद राइट पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर न्यू टेक्स्ट रहेगा, इसे आप इस तरीके से रोटेट करेंगे। उसके बाद डबल टैप करेंगे, इसे यहाँ से डिलीट करेंगे न्यू टेक्स्ट को। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना वर्ड आप ले लेंगे, जो टेक्स्ट मतलब आप जो नाम लिखने वाले हैं। यहाँ पर मैंने लिखा था एडिटिंग लवर, तो यहाँ पर मैं ई ले लेता हूँ और बाकी एडिटिंग को यहाँ पर मैं कंप्लीट लिख लेता हूँ, ठीक है। और बाकी का जो वर्ड है सिर्फ ई को रखूँगा, बाकी को मैं यहाँ से कॉपी करके हटा देता हूँ, ठीक है। मुझे सिर्फ फर्स्ट वाला वर्ड चाहिए। उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे, नाम की साइज को बढ़ा के यहाँ पर सेट करेंगे। यहाँ पर ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करके साइड में स्क्रॉल करना है, फॉन्ट पे क्लिक करना है। जहाँ पर मैं बता रहा हूँ ऑप्शन पे आपको ध्यान देना है। यहाँ पर मैंने एक फॉन्ट का यूज किया, जितने भी फॉन्ट मैं यूज करने वाला हूँ मैं आपको दे दूंगा, स्टेप बाय स्टेप आप उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप सबसे पहले ये वाला फॉन्ट सेलेक्ट कर लेंगे, आ, कौन सा, हाँ, ये वाला फॉन्ट आपको सेलेक्ट कर लेना है, सॉरी ये वाला, और उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। आपका नाम आ जाएगा। इसको आप इस तरीके से परफेक्टली यहाँ पर सेट करेंगे, ये इस तरीके से सेट हो जाएगा, ओके। उसके बाद आपको नाम पर क्लिक करके कॉपी पे क्लिक करना, डबल हो जाएगा, इसको आप यहाँ पर लाएंगे, डबल टैप करना है, इसको डिलीट करेंगे और बाकी का आपका जो नाम है उसे पेस्ट करके ओके पे क्लिक कर देना है। इसकी साइज को, लंबाई को बढ़ा लेंगे और पॉइंट से नाम को कम करके यहाँ पर सेट करेंगे। साइड में स्क्रॉल करके आप वापस क्लिक करेंगे फॉन्ट वाले ऑप्शन पर। अब हमने यहाँ पर एक अलग फॉन्ट का यूज किया, जो कि ये रहा। इसे आप सेलेक्ट करेंगे और ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसे आप इस तरीके से परफेक्टली सेट कर देंगे। जो ई है ना, इसके जो नीचे की जो लाइन है, इन दोनों की साइज बिल्कुल बरोबर होनी चाहिए। इस तरीके से आप देख लेंगे और इसको थोड़ा सा इधर ले लेंगे। देखेंगे ये दोनों मतलब मैचिंग होना चाहिए, कोई भी फ़र्क नहीं रहना चाहिए। अब आपने जो फर्स्ट वाला वर्ड लिखा है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर आप फर्स्ट में रेड वाला कलर मिलेगा, ये वाला इसे लेंगे और प्लस पे क्लिक करके तीनों को इस तरीके से फुल करके ओके पे क्लिक कर देंगे, आपका कलर ऐड हो जाएगा। देखिए ये हमारा फाइनली एडिटिंग नाम है वो ऐड हो चुका है, लेकिन इसको हमें साइड में लेना होगा। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर थ्री लाइन के नीचे ये लेयर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, नीचे इस पर क्लिक करेंगे, इसको ऑन करके दोनों को सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ओके पे क्लिक करना है, दोनों मर्ज हो जाएंगे, एक हो जाएंगे। इसको आप थोड़ा साइज कम करके साइड में सेट करेंगे, वापस प्लस पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट को यहाँ पर लाएंगे, रोटेट करेंगे, डबल टैप करेंगे, यहाँ पर इसको हटाकर यहाँ पर आप डालेंगे। यहाँ पर मैंने डाल दिया एडिटिंग, तो अब मैं यहाँ पर लवर डाल देता हूँ और बाकी लास्ट के वर्ड को हम यहाँ से कॉपी कट कर लेते हैं और वह फर्स्ट का वर्ड रखेंगे, उसके बाद स्पेस देके ओके पे क्लिक कर देंगे। साइज को बढ़ा लेंगे और साइड में स्क्रॉल करेंगे, जाएंगे फॉन्ट पर, रिसेंट पे आप जाएंगे तो जो अभी आपने फॉन्ट यूज किया आपको मिल जाएंगे। तो हमने ये ऊपर वाला फॉन्ट अभी यूज किया पहले, इसको लेंगे और इसको आप यहाँ पर सेट कर देंगे। ओके, उसके बाद इस नाम पर क्लिक करके कॉपी करेंगे, डबल टैप यहाँ पे इसको यहाँ ले आएंगे, डबल टैप करके इसको डिलीट करके बाकी नाम को पेस्ट करके ओके पे क्लिक कर देना है। साइज को कम करेंगे, लंबाई में खींच लेंगे। उसके बाद साइड में स्क्रॉल करके जाएंगे फॉन्ट पर, माई फॉन्ट पे जाएंगे और नीचे ये वाला फॉन्ट वापस ले लेंगे जो हमने लिया था, ओके पे क्लिक कर देंगे। अब आप जूम करके इसको परफेक्टली साइज के हिसाब से परफेक्ट सेट करेंगे। ओके, और इसको हम थोड़ा सा इधर ले लेते हैं। ओके, आपको एल पे क्लिक करना है, साइड में स्क्रॉल करके यहाँ पर आप क्लिक करेंगे कलर पर, आपको यहाँ पर ये वाला कलर मिल जाएगा, ये वाला। इसको प्लस पे क्लिक करके फुल करेंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप जूम आउट करके आगे आएंगे, फाइनली हमारा नाम सेट हो चुका है। ठीक है, अब आपको यहाँ पर लेयर पे क्लिक करना है, नीचे क्लिक करना है, एल को और ओवर को सेलेक्ट करना है, नीचे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देना है, इसको थोड़ा सा आगे ले लेना है। अब इन दोनों नाम को एक करने के लिए आप वापस लेयर पे क्लिक करना है, नीचे क्लिक करेंगे, दोनों को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर मर्ज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देंगे। अब इन दोनों को आप कहीं पर भी सेट कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर ए के पास के ऑप्शन पर क्लिक करके साइड में स्क्रॉल कर देना है, यहाँ पर आपको साइडों पे क्लिक करके इसे चालू कर देना है। जूम कर लेंगे थोड़ा सा इतना सा। उसके बाद यहाँ पर कलर आप ब्लैक रखेंगे, फर्स्ट वाली लाइन को आप यहाँ पर टू तक रखेंगे, सबसे लास्ट वाली लाइन को थोड़ा सा हल्का सा डाउन करेंगे, इससे ऊपर वाली लाइन को थोड़ा सा नीचे डाउन कर लेंगे माइनस सिक्स में, राइट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आगे आ जाएंगे।
इस तरीके से आगे आ जाएंगे। अब आपको वापस नाम पर क्लिक करके साइड में स्क्रॉल करना है। यहाँ पर लास्ट में एम्बोस वाले ऑप्शन को इनेबल करके इसे चालू कर दें। इस तरीके से नाम को सेट कर लेना है और फर्स्ट लाइन को थोड़ा सा और बढ़ा देंगे, सेकंड को लाइट को हाँ पचास तक कर लेना बहुत है। उसके बाद नीचे इसको भी थोड़ा सा चाहे तो बढ़ा सकते हैं, बाकी लास्ट वाले को फुल करके राइट पे क्लिक कर देंगे। आपका नाम कुछ इस तरीके से सेट हो जाएगा। ओके, अभी हमारा नाम सेट हो चुका है। अब आपको वापस इंपोर्ट वाला ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर ऊपर आपको प्लस पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पे क्लिक कर देना है। कोई बात नहीं, दोनों से एक ही प्रोसेस होगा। पर आपको मैं एक पीएनजी लेयर दे दूंगा, आपको मैं यहाँ पर डाउनलोड के फोल्डर के अंदर ये रेड वाली पीएनजी लेयर दूंगा, इसको आप डाउनलोड करेंगे। इसको रोटेट करने के बाद आपको राइट पे क्लिक कर देना है। इसको आप यहाँ पर लाएंगे और साइज को हल्का सा इस तरीके से डाउन करेंगे, यहाँ पर इसे सेट कर देंगे। ओके, ये परफेक्टली इस तरीके से सेट हो जाएगा। उसके बाद ऊपर प्लस पे क्लिक करके टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, न्यू टेक्स्ट आएगा। आप इसको यहाँ पर रोटेट करेंगे, साइज को बढ़ाएंगे, डबल टैप करेंगे और यहाँ पर आप क्या लिखेंगे जो आपके अकॉर्डिंग, यानी कि मैं यहाँ पर लोगो भी एडिट करता हूँ, स्टेटस भी एडिट करता हूँ, तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ लोगो एंड स्टेटस एडिटर, तो वीडियो एडिटर लिख रहा हूँ। आप अपने हिसाब से लिखेंगे, ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आप लिख सकते हैं four K status editing, four K video editing, four K, जो भी आप अपने हिसाब से एडिटिंग लोअर जो भी आप चाहे लिख सकते हैं। इसको लंबाई में आप खींच लेंगे। उसके बाद ए पर क्लिक करके साइड में स्क्रॉल करके आप यहाँ पर फ़ॉन्ट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको माई फ़ॉन्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर मैं एक फ़ॉन्ट आपको दूंगा, ये वाला फ़ॉन्ट आपको मिलेगा बैक वाला, तो इसे आप लेंगे मीडियम वाला। उसके बाद आप ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इसको यहाँ पर सेट करेंगे, साइज को कम करके परफेक्ट सेट कर देंगे। अब आपको साइड में स्क्रॉल करके कलर पे जाना है, नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब आपको नाम, नाम का जो फर्स्ट वर्ड एल है इसको लेंगे और इसमें आप रेड कलर लेंगे। उसके बाद एंड का फर्स्ट वर्ड लेंगे, इसमें आप ये जो कलर है नीला ले लेंगे। उसके बाद वीडियो एडिटर का वी लेंगे और इसमें आप लास्ट का येलो कलर ले लेंगे। उसके बाद एडिटर का ई को सेलेक्ट करना है सिर्फ, और इसमें येलो के पास में केसरिया कलर लेकर राइट पे क्लिक करेंगे। तो यार ये अलग-अलग कलर हो चुके हैं जो कि देखने में यार बहुत ही गजब लग रहा है। ठीक है, इसको परफेक्ट यहाँ पर सेट करेंगे। अब आपको ये परफेक्ट इसको साइज को कम कर लेना, परफेक्ट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, ए के पास में क्लिक करना है, यहाँ पर आपको शेप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर इसको यहाँ पर लाएंगे शेप को, इसको लंबाई में खींचेंगे और इस पॉइंट से आप डाउन करेंगे, बिल्कुल मतलब पतली से आपको लाइन बनानी है। यहाँ पर ले लेंगे यहाँ पर और इसको बिल्कुल डाउन करेंगे और दबा करेंगे बिल्कुल थोड़ा सा राइट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, ये रिलेटिव साइज सॉरी पोजीशन से आप इसको आगे पीछे कर सकते हैं।
इधर उधर राइट लेफ्ट कर सकते हैं पोजीशन से, राइट पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा और साइज को हम कम कर लेते हैं। ओके, फाइनली ये परफेक्टली सेट हो चुका है। आप लेयर पे क्लिक करके जो चीज़ आपसे यूज नहीं हो रही, जिसका काम नहीं है, आप उसे लोग लगा सकते हैं ताकि आप इधर उधर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, ऊपर आपको वापस प्लस पर क्लिक करना, टेक्स्ट पे क्लिक करना है, न्यू टेक्स्ट का आ जाएगा, इसको यहाँ पर लाएंगे, डबल टैप करेंगे। अब इसमें आप डालेंगे इंस्टाग्राम, ठीक है। इंस्टाग्राम डालने के बाद स्पेस देंगे और यहाँ पर आपको लाइन ले लेनी है, दो डंडे ले लेने और आपका इंस्टाग्राम का जो यूज़र नेम है वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। ओके, वापस स्पेस देंगे और अब आप लिखेंगे टेलीग्राम, ठीक है। यूट्यूब भी लिख सकते हैं अपने हिसाब से, जो आप डाल रहे हैं ना वही आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और टेलीग्राम डालने के बाद स्पेस देंगे और दो यहाँ पर ये डंडे ले लेंगे और वापस आपके टेलीग्राम का यूज़र नेम आप यहाँ पर टाइप करेंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। आप इसको इस तरीके से कम करेंगे और लंबाई में खींच लेंगे, आप इसे परफेक्टली सेट कर देंगे। अब ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करके साइड में स्क्रॉल करके यहाँ पर फॉन्ट पे क्लिक कर देना है। माई फॉन्ट पे क्लिक करके इसमें आपको लेमन मिल्क बोल्ड वाला फॉन्ट सेलेक्ट करना है, ओके पे क्लिक करना है। वापस साइज को कम कर लेना है, लंबाई में खींच लेना है इसको परफेक्ट। साइड में स्क्रॉल करके आपको यहाँ पर स्पेसिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करके स्पेसिंग को बढ़ा देना है, ठीक है। स्पेसिंग को होने के बाद और स्पेसिंग करेंगे, राइट पे क्लिक कर देंगे। इसकी साइज को आप यहाँ पर इस तरीके से परफेक्टली सेट करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से आप इस नाम को सेट कर देंगे। ये इस तरीके से सेट हो चुका है। अब आपको वापस क्लिक करना है कलर पर और यहाँ पर आप इंस्टाग्राम को सेलेक्ट करेंगे, सिर्फ इंस्टाग्राम को, इसमें रेड कलर लेंगे। अब आपको सिर्फ टेलीग्राम को सेलेक्ट करना है और उसके बाद इसमें येलो कलर ले लेना है ताकि थोड़ा सा डिफरेंट दिखेगा तो अच्छा लगेगा। और राइट पे क्लिक कर देंगे, आपका काम काम है, कंप्लीट है। उसके बाद क्लिक करेंगे वापस ए वाले पास में ऑप्शन पे, इंपोर्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ लोगो दे दूंगा, तो ये वाले लोगो मिलेंगे आपको, इनको लेंगे, रोटेट करेंगे, राइट पे क्लिक करेंगे, इस तरीके से ये ऐड हो जाएंगे। इसको आप दबा करेंगे तो इसको आप यहाँ पर ले लेंगे। ओके, इनको आप यहाँ पर सेट कर देंगे। ओके, अब आपको क्या करना है, कुछ यहाँ पर हम कुछ ऐड करेंगे तो इंपोर्ट पे आप जाएंगे और यहाँ पर हम कुछ पीएनजी ऐड कर लेते हैं। सबसे पहले ये वाली पीएनजी लेगी मिलेगी, इसको रोटेट करके राइट पे क्लिक करेंगे और इसकी साइज को कम करके लास्ट वाला जो वर्ड है आपका इसमें आप सेट कर देंगे। इस तरीके से सेट करके रोटेट कर देंगे, साइज को कम कर देना है। ओके, उसके बाद जूम आउट आ जाएंगे, वापस क्लिक करेंगे इंपोर्ट पर। अब आपको सेकंड यहाँ पर पीएनजी लेनी है, मैं जो भी यूज करने वाला हूँ टोटल आपको दे दूंगा, आप सभी को स्टेप बाय स्टेप करके डाउनलोड कर लेना, जितना भी मटेरियल यूज़ होगा सारा आपको मिल जाएगा। सेकंड आपको ये वाला पीएनजी मिलेगा, इसे रोटेट करेंगे, राइट पे क्लिक करेंगे, साइज को आप कम करेंगे।
ओके, और जो एड लवर यानी कि जो हमने लवर लिखा है इसके ऊपर आप इसे सेट करेंगे और खाली जगह पे क्लिक कर देंगे। ओके, ये सेट हो चुका है। वापस इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे और सेकंड हम आपको इस टाइप का किंग पीएनजी देंगे, इसे लेंगे। इसकी साइज को आप कम करेंगे और इसे आप यहाँ पर ला के इसे रोटेट करेंगे और रोटेट करेंगे और यहाँ पर परफेक्ट ये सेट हो जाएगी। उसके बाद टू बैक वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना, तो जो हमने नाम लिख रखा है उसके पीछे ये सेट हो जाएगा। तो फाइनली देखिए आपका लोगो बन चुका है यार, बहुत ही गजब यहाँ पर हमारा लोगो लग रहा है। इसका प्रोजेक्ट आप सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर शेयर के पास में आप प्रोजेक्ट सेव कर सकते हैं। शेयर पे क्लिक करेंगे, डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करेंगे, अल्ट्रा पे क्लिक करके सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देंगे तो हमारा लोगो गैलरी में सेव हो जाएगा। बैकग्राउंड अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आपको इंपोर्ट पे क्लिक करना है, आपको दूसरा बैकग्राउंड लेना है, जो आपको ये वाला पसंद नहीं है तो दूसरा आप लेंगे। राइट पे क्लिक करेंगे, साइज को बढ़ाएंगे बैकग्राउंड की, टू बैक पे क्लिक कर देंगे तो ये बैकग्राउंड आ जाएगा। इसे आप सेव।